जय श्री कृष्ण एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब बहुत ही अच्छे होंगे, एकदम फर्स्ट क्लास। सो दोस्तों, सितंबर के एग्जाम्स में अब एक महीना रहता है, ऑलमोस्ट एक महीना रहता है। तो इस एक महीने में अकाउंट्स और इकोनॉमिक्स की रिवीजन्स किस तरीके से हम करने वाले हैं, इसी को डिस्कस करने के लिए वीडियो है। तो इसको ज़रा ध्यान से देखना कि कैसे जो हमारी प्रिपरेशन Booster Series होती है, जो हर टाइम के लिए आती है, अराउंड 25 टू 30 डेज अकाउंट्स और इको को हम पूरा रिवाइज करने वाले हैं। तो कैसे कैसे करना है, मैं आपको क्या क्या करवाने वाला हूँ, क्लासेस कब कब होगी, वो सब चीज़ें हम इसमें डिस्कस करेंगे। ध्यान से मेरी बात सुनेंगे। तो देखो, क्लासेस हमारी स्टार्ट हो रही है फ्रॉम मंडे। मंडे का मतलब क्या है सर? ट्वेल्थ ऑफ अगस्त। तो ट्वेल्थ ऑफ अगस्त से क्लासेस स्टार्ट हो रही है, ट्वेल्थ ऑफ अगस्त से क्लासेस स्टार्ट हो रही है, हाँ जी। और मज़े की बात क्या है, मज़े की बात है टाइमिंग जो रखी है, जो मैंने आपको पहले कहा था सर, टाइमिंग है आपके रात के 10 से लेके अराउंड 12 बजे तक, टेन टू ट्वेल्व, हाँ जी टेन टू ट्वेल्व, ताकि आप पूरा दिन आराम से जो भी आपका स्केड्यूल है उसको आराम से कर लो, ठीक है। जो सब्जेक्ट्स आपको पढ़ने हैं वो आराम से पढ़ लो। रात के 2 घंटे, डेढ़ से 2 घंटे मेरे को आप, मुझे आपके चाहिए ही चाहिए। जिस हम, जिसमें हम क्या करने वाले हैं, सबसे पहले कुछ दिन के लिए, स्टार्टिंग के कुछ डेज के लिए हम करेंगे अकाउंट्स की प्रैक्टिस। मैं आपको पूरा समझाता हूँ। देखो, जो ये हमारी प्रिपरेशन Booster Series है, इसमें इस बार क्या होने वाला है, होने ये वाला है कि मैं आपको अराउंड जितने भी आपके चैप्टर्स हैं, सारे के सारे चैप्टर्स, उस चैप्टर्स के जितने भी अच्छे अच्छे क्वेश्चंस जो मुझे लगते हैं, जो क्वेश्चन मुझे लगता है कि यार ये तो आपको आना ही चाहिए, जिससे आपका पूरा का पूरा चैप्टर कवर हो सकता है, वो क्वेश्चंस मैं आपको करवाने वाला हूँ। और वो क्वेश्चन जो आपके होंगे वो आपके स्टडी मैट के ही होंगे, ठीक है। वो मैं आपको बताऊंगा कि कैसे कैसे किस तरीके से करना है। लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखना कि ये जो सीरीज होने वाली है, मैं यहाँ पे ये एज्यूम करके चल रहा हूँ कि आपने वो सारे चैप्टर्स कम से कम एक बार तो पहले पढ़ रखे हैं। जून 24 में आपने एग्जाम्स दिया था, मान लो अनफॉर्चुनेटली किसी रीजन से क्लियर नहीं हुआ, उस टाइम पे आपने पढ़ा था, या कभी भी एक बार तो एटलीस्ट आपने कवर कर रखा है, कर रखा है, उनके लिए सीरीज है। लेकिन मान लो अगर आपने कोई चैप्टर एक बार भी नहीं पढ़ा, तो देखो मैं हमेशा से बोलता हूं कि यार आपको जो पूरा का पूरा स्टडी मैट है ना, वो एक बार तो पूरा का पूरा कवर करना ही करना है, राइट। सारे के सारे क्वेश्चंस एक बार तो करने हैं, उसके नेक्स्ट टाइम आपको जो जो अच्छे अच्छे क्वेश्चंस है वो करने होते हैं, लेकिन एक बार सारे क्वेश्चंस आपको करने ही होते हैं, राइट। मान लो आपने कोई चैप्टर के कॉन्सेप्ट भी अभी तक डिस्कस नहीं करे हैं, अभी तक आपने पढ़े नहीं है, आपको आते नहीं है, तो आपको क्या करना है, एक आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी मेरे चैनल पे, राइट। ये आपकी प्लेलिस्ट है CA Foundation one shot series, आपको मिल जाएगी, बिल्कुल मिल जाएगी। ये मैंने जून 24 में डाला था। मजे की बात क्या है, इस प्लेलिस्ट में मैक्रो इकोनॉमिक्स और आपके अकाउंट्स के सारे चैप्टर्स के वन शॉट्स हैं। जब मैं वन शॉट की बात कर रहा हूं तो इसका मतलब यह है कि वहां पे कॉन्सेप्ट्स भी डिस्कस हुए हैं और कुछ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस हुई है। तो आपको करना क्या है, मान लो आपने कोई भी चैप्टर अभी तक एक बार भी नहीं पढ़ा, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि पहले वो चैप्टर एक बार आराम से पढ़ लो, स्टडी मैट के क्वेश्चन एक बार देख लो। अगर आपने एक बार देख रखा तो फिर आपको आना है सर कौन सी सीरीज पे, इस सीरीज पे, प्रिपरेशन Booster Series पे। तो कैसे करवाने वाला हूं मैं आपको, ध्यान से मेरी बात सुनो। तो यहाँ पे जैसे कि आपको पता है कि मैं अकाउंट्स इकोनॉमिक्स पढ़ाता हूँ, तो यहाँ पे हमने अपनी सीरीज को दो पार्ट में डिवाइड किया है। एक है टिल थर्टी फर्स्ट ऑफ अगस्त और एक आपका फर्स्ट से टेंथ ऑफ सितंबर। ये हमारे दो फेज रहेंगे। थर्टी फर्स्ट ऑफ अगस्त तक मैं आपको अकाउंट्स में क्या करवाऊंगा, 55 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस।
जब ये 55 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की बात कर रहा हूँ तो सारे चैप्टर्स के क्वेश्चंस हैं, राइट। जो हाई वेटेज चैप्टर्स है, जैसे कि आपका कंपनी अकाउंट्स है, तो हम कंपनी अकाउंट से स्टार्ट करेंगे और कंपनी अकाउंट्स के ज़्यादा क्वेश्चंस मैंने ले लिए। जो चैप्टर्स आपके थोड़े से ऐसे हैं जो इजी चैप्टर्स हैं, ठीक है, उनसे 2-3 क्वेश्चंस ले लिए जिसमें सब कुछ कवर हो जाएगा। तो कुल मिला के अराउंड 55-56 के आसपास क्वेश्चंस होंगे जो हम करने वाले हैं। हमारी कोशिश होगी कि एटलीस्ट 31 अगस्त तक हमारे कंप्लीट हो जाएं, जो कि हो जाएंगे। अगर हम डेली 3-4 क्वेश्चंस भी करेंगे तो आराम से हो जाएंगे, आराम से हो जाएंगे। तो 10 से 12 के बीच में हम इसको करने वाले हैं। हाँ जी, इसके साथ साथ जब मैं बात करता हूँ इकोनॉमिक्स की, तो देखो इकोनॉमिक्स में जो मैक्रो इकोनॉमिक्स है उसके वन शॉट मैंने बहुत ही बढ़िया डाल रखे हैं। मुझे लगता है कि वो बेस्ट है, मेरा बेस्ट है मतलब, ठीक है। तो मेरे हिसाब से मैंने बहुत अच्छे से डाल रखे हैं। तो मैक्रो इकोनॉमिक्स के वन शॉट्स जो कि आपके यहाँ पे है वो आपको वहां से कवर करने हैं। मैं एक बार सारे चैप्टर्स को कंपाइल करके भी डाल दूंगा, वो भी आप एक बार देख लेना, ठीक है। लेकिन यहां से आपको मैक्रो इकोनॉमिक्स के वन शॉट्स कवर करने कवर करने हैं। तो मैं 31 अगस्त तक क्या करने वाला हूं, माइक्रो के वन शॉट्स आपको कराऊंगा। तो चैप्टर 2 का वन शॉट एक दिन में पूरा का पूरा करेंगे। वो कब करेंगे, स्केड्यूल हो जाएगा, सारा स्केड्यूल आपको मिलेगा कहां पे, Telegram ग्रुप पे, ओके, ठीक है। इसका लिंक आपको मिल जाएगा कमेंट सेक्शन में, तो ध्यान से इसको ज्वाइन कर लेना। सारी अपडेट्स आपको Telegram ग्रुप पे मिलती रहेंगी, क्लासेस का लिंक आपको वहां पे मिलेगा। मजे की बात है, जैसे हम यहाँ पे क्वेश्चंस कर रहे हैं उन क्वेश्चंस के आंसर्स भी करेंगे, उसको मैं आपको पूरा समझाऊंगा भी। तो ऐसा नहीं है अब इसको हम किस तरीके से करेंगे मैं डिस्कस करूंगा, बहुत ही सोच समझ के स्ट्रैटेजी बनाई है कि क्वेश्चंस हम प्रैक्टिस किस तरीके से करने वाले हैं, तो वो मैं आपको समझाता हूं अभी। लेकिन यहाँ पे माइक्रो का वन शॉट और एक मेरा चैप्टर 9 जो है उसका वन शॉट रहता है जो रिकॉर्ड हो रहा है, वो आपको जल्दी मिल जाएगा। तो सारे सारे चैप्टर्स के इकोनॉमिक्स में सारे चैप्टर्स के वन शॉट्स आपके पास हो जाएंगे हो जाएंगे। तो 31 अगस्त तक आपका टारगेट क्या होना है कि भाई आपने इकोनॉमिक्स के प्रॉपर, एक तो पहले आपने पूरा सिलेबस कवर कर लिया, फिर आपने वन शॉट्स कवर कर लिए। मैक्रो के वन शॉट्स आपको दे रखे, माइक्रो के मैं आपको दोबारा से दे दूंगा प्रॉपरली अच्छे से डिटेल्ड वन शॉट्स और चैप्टर 9। तो ये आपका पूरा 31 अगस्त तक हमारा टारगेट ये, ठीक है एवरीबॉडी ये सुनो। फर्स्ट से टेंथ सितंबर तक हम क्या करेंगे, जो आपके अकाउंट्स के MTP RTP previous year questions हैं, जो अच्छे अच्छे क्वेश्चंस हैं वो हम वहां पे कर लेंगे। तो जब मैं 55 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की बात कर रहा हूं तो इसमें आपके मेजरली स्टडी मैट के क्वेश्चंस होंगे। मैं बार बार एक ही चीज पे एम्फोसाइज फोकस कर रहा हूं, क्या कि अकाउंट्स में study material is the most important चीज, सबसे इंपॉर्टेंट चीज स्टडी मटेरियल है। उसको जितनी बार प्रैक्टिस करोगे एग्जाम उतना अच्छा जाएगा, राइट। जो आपके RTPs, previous year questions, MTPs होते हैं वो भी कहीं ना कहीं आपके स्टडी मैट के बेसिस पे ही होते हैं। तो स्टडी मैट अच्छे से आ गया तो बाकी चीजें आपकी ऑटोमेटिकली हो जाती है। ये तो हम करेंगे ही करेंगे, लेकिन ये जो इंपॉर्टेंट होगा ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो 55 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में आपके कुछ कुछ क्वेश्चंस यहाँ पे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी होंगे, कुछ कुछ आपके आरटीपी वाले भी होंगे, लेकिन मेजरली आपका स्टडी मैट होगा। समझ में आ गई बात, इस तरीके से करने वाले हैं। तो फर्स्ट से टेंथ सितंबर तक जो जो मुझे इन तीनों में अच्छे अच्छे क्वेश्चन लगेंगे वो हम करेंगे। और यहाँ पे करने वाले इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज। जब मैं इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज की बात करता हूँ तो वो किस तरीके से करेंगे, तो दोस्तों देखो, जितने जितना भी मैंने जून 24 वालों से बात करी है, पहले वाले बच्चों से बात करी है जिनका क्लियर नहीं हुआ, तो एक बात मुझे समझ में आ गई कि कई बार ऐसा होता है कि आपने कोई चैप्टर मान लो कर लिया है, उसको पढ़ लिया, रिवाइज कर लिया, लेकिन एग्जाम में वो क्लिक नहीं हुआ, एग्जाम में ब्लैंक हो गया, तो उसका एक ही रीजन हो सकता है कि आपने चैप्टर वाइज तो कवर कर लिया था लेकिन क्यूमुलेटिव नहीं किया। सर मतलब इन टोटलिटी, मतलब पूरा जो होता है ना, जैसे एमटीपी कर रहे हो आप कि भाई उसमें हर चैप्टर में से रैंडमली क्वेश्चंस होते हैं, वहां पे वो क्लिक नहीं कर रहा। चैप्टर वाइज आपने किया, चैप्टर के आपने कॉन्सेप्ट्स को पढ़ा, क्वेश्चन करे, तो वो आपका जो दिमाग है वो चैप्टर के अकॉर्डिंग चल रहा है। लेकिन जब आपको एक साथ पूरा पेपर अटेम्प्ट करना होता है तो वहां पे उतना क्लिक नहीं कर रहा। तो यहाँ पे जो आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होने वाले हैं और एमसीक्यूज होने वाले हैं वो मैं इसी तरीके से डिजाइन करने वाला हूँ। तो कैसे करना है, ध्यान से मेरी बात सुनो। जब मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की बात कर रहा हूँ तो इसमें हम करेंगे कैसे, इसमें हम रैंडमली किसी भी चैप्टर में से क्वेश्चंस करेंगे। मतलब जैसे मैं स्टार्ट करूंगा कंपनी अकाउंट से, तो कंपनी अकाउंट्स में से, हाँ जी, किसी में से भी चैप्टर्स, किसी भी चैप्टर से क्वेश्चंस करने वाले हैं। शेयर्स के दो क्वेश्चन कर लिए, डिबेंचर्स के कर लिए, फिर आपका रिडेम्पशन हो गया, redemption preference share, bonus share, ये सब। तो कंपनी अकाउंट्स में हमने कर लिया। कंपनी अकाउंट्स के बाद मैं रेक्टिफिकेशन करा दिया, रेक्टिफिकेशन के बाद फाइनल अकाउंट्स करा दिया। तो आपका दिमाग चैप्टर वाइज नहीं चलने वाला है। अब क्या होगा, अगर आपने पहले एक बार सिलेबस पढ़ रखा है, यस, तो वो क्वेश्चंस अब आपको आने चाहिए बिल्कुल, लेकिन अगर नहीं आ रहे तो इसका मतलब उस चैप्टर में कमी है, उसको दोबारा पढ़ना पड़ेगा। तो क्वेश्चंस की प्रैक्टिस हम प्रॉपरली करेंगे। लेकिन मेरी सब बच्चों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आपको ये कुछ भी हो जाए लाइव करना है। बहुत सारे बच्चे हैं जो सोचते हैं कि सर इसको रिकॉर्डिंग में देखेंगे। दोस्तों क्योंकि क्लासेस आपकी ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट डेली होने वाली है, जब नहीं होगी तो मैं Telegram पे बता दूंगा, ऑलमोस्ट डेली होगी। तो अगर आप इसको थोड़ा प्रोक्रेस्टिनेट करते रहोगे कि भाई कल करेंगे, रिकॉर्डिंग में देखेंगे, ये करेंगे, नहीं, क्योंकि जो हम यहाँ पे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करने वाले हैं वो बहुत इंटरेस्टिंग तरीके से करेंगे। कैसे करेंगे मैं आपको समझाता हूँ। आपके सामने क्वेश्चन आएगा, एक सिंपल सा एग्जांपल लेता हूँ, ठीक है। लेट्स से एक सिंपल सा क्वेश्चन है सर, ये क्वेश्चन है, क्वेश्चन है, ठीक है। अब मैं आपको यहाँ पे ये नहीं बताऊंगा कि ये कौन से चैप्टर का क्वेश्चन है, कौन से चैप्टर का इलस्ट्रेशन है या कुछ भी है, नहीं बताने वाला मैं, ठीक है। तो रैंडमली आपके सामने क्वेश्चन आया, क्वेश्चन आया, मैं अब जिन बच्चों ने स्टडी में ढंग से कर रखा है, मैं उस क्वेश्चन का आपको एक टाइमर दूंगा। टाइमर का मतलब क्या हो गया कि भाई आपको टाइम दूंगा कि सुनो, इस क्वेश्चन को करने के लिए आपके पास टेन मिनट्स का टाइम है। जिन बच्चों ने वो क्वेश्चन पहले कर रखा है उनको क्लिक हो गया, आप क्या करोगे, आप वीडियो को उसी टाइम पे पॉज करोगे, आपके सामने क्वेश्चन होगा, टेन मिनट्स का आपको टाइम देखना है और आपको क्या करना है, वो क्वेश्चन उसी टाइम लाइव में आपको पूरा का पूरा सॉल्व करना है। जो बच्चे मान लो पहली बार देख रहे हैं या जिनको रिकॉल करना है, तो ये क्वेश्चन मैं पूरा का पूरा क्लास में एक्सप्लेन करूंगा। एवरीबॉडी यस नो। तो दोनों टाइप के बच्चों को यहाँ पे केटर करेंगे। वो बच्चे जिन्होंने पहले पूरा सिलेबस ढंग से कर रखा है और अब सिर्फ और सिर्फ क्या चाहिए कि भाई बैठ के प्रैक्टिस करनी है, कि कोई मुझे रैंडमली कोई क्वेश्चन दे दे और मैं उसको साथ साथ प्रैक्टिस करूं, वो बच्चे भी हो जाएंगे। सेकंड टाइप ऑफ स्टूडेंट्स कि भाई मैंने चैप्टर पहले पढ़ा था लेकिन सर आप थोड़ा सा रिवाइज करना है, थोड़ा रिकॉल करना है, तो मैं आपको पूरा का पूरा एक्सप्लेन भी करूंगा, राइट। तो दोनों ही चीजें हो जाएंगी, दोनों चीजें, लेकिन आपको करना लाइव है क्योंकि रिकॉर्डिंग में ये नहीं हो पाएगा, पहले बता रहा हूँ, क्योंकि रिकॉर्डिंग में आप अकाउंट्स की रिकॉर्डिंग की रिकॉर्डिंग नहीं देख पाओगे, कोई ना कोई क्लास आपसे मिस हो जाएगी। तो दस से बारह रात को आपको कुछ नहीं करना है, आपको बस ये वाली क्लास को प्रॉपरली अटेंड करना है। हाँ जी बिल्कुल सही। सेम विद द एमसीक्यूज, जब एमसीक्यूज होंगे वो चैप्टर वाइज नहीं होंगे। मान लो मोटा मोटा आपके पाँच सौ एमसीक्यूज है, ठीक है, तो पाँच सौ एमसीक्यूज रैंडमली किसी भी चैप्टर से होंगे।
पहले दो एमसीक्यूज मैक्रो, फिर माइक्रो, फिर किसी भी चैप्टर से होंगे। तो ये क्या होगा सर, इससे आपको ये समझ में आ जाएगा कि आपका प्रिपरेशन लेवल कैसा है, कौन से चैप्टर्स में दिक्कत आ रही है। क्या जब जैसे आपका पेपर आता है तो पेपर में चैप्टर वाइज तो नहीं होता ना, पेपर में कहीं से भी आ जाते हैं, तो वैसे ही हम प्रैक्टिस करने वाले हैं। जैसे प्रैक्टिस करेंगे वैसा एग्जाम होगा, तो कोई पैनिक सिचुएशन नहीं होगी कि भाई ये कहाँ से आ गया वो कहाँ से आ गया, आपने ऑलरेडी उस चीज़ की पहले प्रैक्टिस कर रखी होगी। ये सुनो, ठीक है, I hope आपको बात समझ में आ गई होगी। बाकी जैसे जैसे हम करते रहेंगे आपको समझ में आ जाएगा। तो मिलना है आपको कब, मिलना है आपको कल, कल मतलब मंडे को, मंडे मतलब ट्वेल्थ ऑफ अगस्त को रात को दस बजे एग्जैक्टली। बस आपको करना ही है, मैं चाहता ही हूँ, देखो मुझे मजा तब आएगा जब बहुत सारे बच्चे बैठ के पढ़ रहे होंगे। मेरा मोटिवेशन वही है कि भाई बहुत बहुत सारे बच्चे बैठे हुए हैं, आराम से पढ़ रहे हैं, मजा आएगा, राइट। तो आपको ये हर जगह शेयर करना है, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो, Instagram पे, Telegram पे, व्हाट्सएप, जहीं भी है हर जगह शेयर करो, और सबको बोल देना भाई कि ट्वेल्थ अगस्त रात को दस बजे पहुंच जाए। डेली आपकी दस से बारह प्रॉपर रिवीजन्स होने वाली है। बाकी अपना जो लॉ और मैथ्स वगैरह है वो सब चीज़ें वो आप पूरा का पूरा दिन चलाते रहो। रीज़न यही है रात को करने का कि पूरा दिन आराम से बाकी सब जैसे आराम से करते रहो। अकाउंट्स इको की रिविजन्स मैं आपकी अच्छे से करवा दूंगा। हाँ या ना, कोई डाउट होगा कुछ भी होगा बता देना मुझे कमेंट सेक्शन में, लेकिन कमेंट सेक्शन में मुझे चाहिए कि हाँ सर मैं आ रहा हूँ। मुझे अटेंडेंस चाहिए सब बच्चों की कि मुझे भी समझ में आ जाए कि कितने बच्चे लाइव में आने वाले हैं। नहीं आओगे तो घर पे फ़ोन कर दूंगा मैं। <laughs> बात समझ में आ गई? चलो ठीक है, मिलते हैं आपसे फटाफट से ट्वेल्थ अगस्त रात को दस बजे। अपना ध्यान रखें, bye everybody, bye bye, take care. Telegram का लिंक कमेंट सेक्शन में, उसको ज्वाइन कर देना, ठीक है ना। चलो बाय।